नमस्ते है जी, मैं हूँ Dhairyawan, आपका अपना हीलिंग मास्टर। दोस्तों, जुलाई सातवां महीना, 7 जुलाई, मतलब कि 0707 angel number है ये। साल में एक ही बार आता है, बिल्कुल वैसे जैसे कि 11 11, 12 12, 8 8, 9 9 आते हैं। हर महीने की अपनी कुछ अलग शक्तियाँ होती है, कुछ अलग ग्रह दशाएँ होती है, प्लैनेट्स की अपनी अपनी व्यवस्था अलग-अलग होती है। तो इस महीने हम ऐसा क्या कर सकते हैं, इस सेवन सेवन में ऐसी कौन सी रेमेडी कर सकते हैं जिसमें हम सबसे बेस्ट रिजल्ट लेकर के आते हैं अपने Manifestation को लेकर के, अपने हीलिंग्स को लेकर के, अपनी साधनाओं को लेकर के, या जो भी विधा को हम सीख रहे हैं उस पर सबसे अच्छा क्या कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम समझेंगे। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि 0707 मतलब कि 7 जुलाई कपल्स के लिए शानदार समय है। <laughs> जी हाँ, इसलिए तो ये व्यवस्थाएं हुई थी कि गर्मी के मौसम में शादी होती थी और जनरली इस बारिश के मौसम में, आ, जो नए जोड़े हैं उन्हें गुड न्यूज़ मिल जाता था और ऐसे ही बच्चों का संस्कार होता था। ज़्यादातर कपल्स आज भी ऐसा ही हो रहा है कि बारिश के मौसम में गुड न्यूज़ आ जाता है, यानी कि ये समय ही है नए कपल्स लोगों के लिए, मतलब अपने रिश्तों को एक नई ऊंचाई पर लेके जाने के लिए, बेबी कंसीविंग के लिए, एक नई जनरेशन को, एक नई संतान को इस दुनिया में लेकर आने के लिए। अगर आप कुछ भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं या कोई भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, जिन्हें ऐसा कुछ करना है, वो उन्हें ये वीडियो शेयर कर देना और या आप खुद अपने मुंह से बता देना कि 0707 में ये चीज़ किया जा सकता है, कैसे करना है ये भी मैं बताऊंगा। दूसरा, क्यों ऐसी व्यवस्था है कि जुलाई से ही नई स्कूलिंग, नई शिक्षा, कॉलेज, कोई भी, अ, इंस्टीट्यूट जो है जुलाई के मौसम से ही नया सत्र चालू करते हैं। भाई साल, साल तो शुरुआत जनवरी से हुआ था, तो जनवरी से क्यों नहीं किया गया? जनवरी से दिसंबर तक काम करते, फिर जनवरी से नई शुरुआत करते। एक रीज़न है कि जुलाई से ही शुरू किया गया, कोई विजडम था। तो अब हम समझ सकते हैं कोई भी नई विद्या, कोई भी नई विधा, चाहे आप reiki healing सीखना चाहें, चाहे आप लामा फेरा सीखना चाहें, चाहे आप Numerology सीखना चाहें, चाहे वास्तु सीखना चाहें, या आप किसी भी विधा में आप जाना चाहते हैं, कोई नई बुक शुरू करना चाहें, आप शुरू कीजिए। आप भगवत गीता शुरू कर सकते हैं, आप थिंक एंड ग्रो रिच शुरू कर सकते हैं, आप, आप धन की तरफ और ज़्यादा समझना चाहते हैं साइकोलॉजी ऑफ मनी शुरू कर सकते हैं, आप the richest man of Babylon शुरू कर सकते हैं, आप प्लेसिबो इफेक्ट शुरू कर सकते हैं। बहुत सारी अच्छी किताबें हैं, सेल्फ हेल्प किताबें हैं जो आप कर सकते हैं। मेरी एक बहुत अच्छी सलाह है, अगर आप पढ़ना चाहें तो प्रार्थना बीज, ये किताब बहुत अच्छी किताब है एक हीलर के लिए। मन अलग-अलग स्तर पर खुलता है, आपकी चेतना के लेयर्स निकलते हैं। इससे आप समझ पाएंगे कि हीलिंग किस दिशा में कैसे कहाँ कहाँ तक पहुँचती है। तो चलिए इन इन दिशाओं में हम काम कर सकते हैं, ये तो पता चल गया। अब क्या करना है ये समझिए। 0707 पर एक नई डायरी और एक नया पेन खरीद लीजिए, बिल्कुल फ्रेश, जिसको बिल्कुल नहीं छुआ गया है। अब इसमें कोई भी Manifestation टेक्निक इस्तेमाल कर सकते हैं, ट्रिपल फाइव यूज़ कर सकते हैं, triple five into five five, जिससे हम इस पर हम बात कर चुके हैं कि 555 बार 55 दिनों के लिए या 55 बार 555 दिनों के लिए कोई भी एक विश को लेकर के हम काम शुरू कर सकते हैं इस 0707 से। जैसा कि मैंने बताया, एक नई विधा, नई विद्या की शुरुआत के लिए अगर कोई Manifestation चाहते हैं, आप वो लिखिए जिसकी आपने शुरुआत की है, उससे ही आप लिखना शुरू कर दीजिए कि मैं ये विद्या सीख रहा हूँ, मैं इस विद्या में पारंगत हो रहा हूँ, मैं reiki healing में पारंगत हो रहा हूँ, मैं Numerology में पारंगत हो रहा हूँ, मैं एक महान हीलर बन रहा हूँ। ऐसा आप Manifestation लिख सकते हैं। ये double five into triple five कर सकते हैं या फिर 369 टेक्निक इस्तेमाल कर सकते हैं। सुबह 3 बार, शाम को 6 बार और रात को 9 बार, है ना। या फिर इससे भी आसान कुछ नहीं, स्क्रिप्टिंग करें। रोज़ सुबह एक बार उसे कहानी फॉर्म में लिख लीजिए, एक छोटी सी कहानी बनाइए कि आप क्या कर रहे हैं, कब तक कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, कितना कर रहे हैं, ये लिख लीजिए। और छोटा करना चाहें तो कर लीजिए, लेकिन लिखना शुरू कर दीजिए इस 0707 से। दूसरा, जो लोग अपने रिलेशनशिप को बहुत अच्छा करना चाहते हैं, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स चल रही है, कॉन्फ्लिक्ट्स चल रहे हैं, बहस हो रही है, मन नहीं मिल पा रहे हैं, हम्म, तो अपने रिश्ते को अच्छा करने के लिए लिखिए, लिखिए, इस थॉट को डालिए। लेकिन रिलेशनशिप वाले, स्पेशली रिलेशनशिप वाले, गहरी सांस लेंगे, थोड़ी देर बैठेंगे और अगर कर सके तो यूनिवर्स को एक टेलीपैथिक मैसेज दें। ओरियाना सिंबल मैंने सिखाया है, उसका एक वीडियो है, आप ज़रूर देखिएगा। ग्रैंड मास्टर का सिंबल है, अगर जो reiki healing जानते हैं वो लोग इसका इस्तेमाल ज़रूर करना, नहीं जानते छोड़ दीजिए। ओरियाना सिंबल से हम टेलीपैथी मैसेज भेजते हैं ईथर की तरफ, यूनिवर्स की तरफ। ईथर एक शब्द है जिसका इस्तेमाल फर्स्ट टाइम नेपोलियन हिल ने अपनी किताब द लॉ ऑफ सक्सेस में किया था। इसके बारे में भी मैं चर्चा बहुत करता हूँ अपने दूसरे चैनल में, मैं एक Dhairyawan हैप्पी वाला हीलर, जिस पर हम इसकी चर्चा करते हैं, साइंटिफिकली इन चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ तो हम ऑकल्ट साइंस को समझते हैं, है ना। तो वापस आते हैं आप टेलीपैथी तैयार करें, गहरी सांस लेकर के बैठें, थोड़ी देर में अपनी एंजाइटी को ख़त्म करें, शांत हो जाएं। एंजाइटी मतलब वो टेंशन, एंजाइटी का मतलब वो हमेशा वैसे ही नहीं लेना है। एंजाइटी मतलब कि जो कियोस मचा हुआ है मन में, सांसों में, शरीर में, उसे शांत करना। हम्म? शांत करें और उसके बाद अपने रिलेशनशिप के लिए एक स्क्रिप्टिंग करें कि कैसा होना चाहिए आपका रिश्ता आपके पार्टनर के साथ। शादी हो गई तो ठीक है, नहीं हुई है तो आपका जो भी पार्टनर है उसके साथ रिश्ता कैसा होना चाहिए, आप कैसे उन्हें अच्छा फील कराते हैं, वो कैसे आपको अच्छा फील कराते हैं, कैसे आप उनके लिए अच्छे हैं, कैसे वो आपके लिए अच्छे हैं। बेटा देखना, हमेशा एक बात याद रखना कि रिश्ते में ना रिश्ता अच्छा नहीं होता। अगर हीलिंग कर चाहते हैं तो रिश्ते को हील करना चाहते हैं। रिश्ते में रिश्ता अच्छा नहीं होता, रिश्ते में हम अच्छे होते हैं। अभी एक साथी थी हमारी जिन्होंने कुछ समय पहले कहा कि उनके रिश्ते में ना बार बार प्रॉब्लम आता है, तो कई रिश्ते बदल चुकी है वो, 4 या 5 रिश्ते बदल चुकी हैं, अभी पांचवे के साथ भी वही सेम तकलीफ़ है, सेम चीज़ है कि वो मेरे पर ध्यान नहीं देता, वो मेरा उस बहुत जल्दी उसका ध्यान इधर उधर जाने लगता है, दूसरी फीमेल्स की तरफ ध्यान जाने लगता है। इस पर्सन के साथ भी ऐसे ही, क्यों मेरे साथ ऐसा हो रहा है? तो मैंने उनसे एक बात कही कि अगर एक ही चीज़ बार बार हो रही है तो इसमें कॉमन क्या है? आप, है ना? तो कहीं ना कहीं आपकी तरफ से कुछ मिस्टेक हो रहा है, कहीं ना कहीं आप इस रिश्ते में या ज़्यादा दे रहे हैं या कम दे रहे हैं या सही तरीके से नहीं दे रहे हैं। चाय पत्ती, शक्कर, दूध सबके पास होता है, हर चाय बनाने वाले के पास, पर किसी किसी की चाय बहुत अच्छी लगती है। मौसी जी के हाथ की चाय ज़्यादा अच्छी लगती है, कभी बुआ जी के हाथ की चाय ज़्यादा अच्छी लगती है, वही घर की चाय उतनी अच्छी नहीं लग रही है, इस ठेले वाले की चाय ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इंग्रेडिएंट्स सब वही हैं, कभी-कभी कुछ चीज़ें ज़्यादा हो जाने की वजह से चीज़ें ख़राब होती है। हम्म, कभी-कभी आप इतने सेल्फलेस हो जाते हैं कि रिश्ते उतने अच्छे नहीं होते। तो वापस आते हैं, बात बहुत लंबी हो जाएगी। 0707 पे आप अपने रिश्तों को मैनिफेस्ट कीजिए। नए रिश्तों को मैनिफेस्ट करने का सीज़न ये नहीं है, ये जो रिश्ते चल रहे हैं उन्हें बेहतर करने के लिए मॉम डैड, बीवी बच्चे, बीवी बच्चे और भाई बहन, ये सारे रिश्तों का भी मामला ही इसमें नहीं है। चाहे तो बिल्कुल कर सकते हैं, मैनिफेस्ट तो हर ऐन्जल नंबर के साथ होता है, लेकिन सबसे बेस्ट टाइम जो है ये बने हुए जो रिश्ते हैं जिसे और बेहतर करने के लिए, ये एक रिश्ते में प्रॉब्लम्स चल रही हैं उन्हें अच्छा करने के लिए, बेबी कंसीविंग के लिए सबसे शानदार समय है। जिन कपल्स को बेबी कंसीव करना है वो कैसा बेबी चाहते हैं, बेबी में क्या गुण होने चाहिए, कैसा हेल्दी होना चाहिए, ये सारी चीज़ें लिख करके मैनिफेस्ट करें।
जिन्हें बेबी अब तक नहीं हो पाया, जिन्हें बेबी कंसीव करने में थोड़ा समय लग गया है, किसी रीज़न से रुका हुआ है, वो भी इस चीज़ को अभी करें, बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेगा। जो हीलर्स हीलिंग करते हैं अपने सिंबल्स को उस दिन ज़रूर हील करना, सारे सिंबल्स की प्रैक्टिस उस दिन ज़रूर करना। जो लोग फास्टिंग करना चाहते हैं, फास्टिंग करते हैं, वो इस angel number वाले दिन पे फास्टिंग ज़रूर करना। चाहे तो सबसे अच्छा तो वाटर फास्टिंग है, 24 घंटे की वाटर फास्टिंग जिसमें सिर्फ हम पानी कंज्यूम करते हैं, पानी पीते हैं। ना हो सके तो फलों का रस ले सकते हैं, और ना ले सकें तो फल खा करके करें। हम्म, तो फास्टिंग ज़रूर करें और फास्टिंग के दिन एक रीज़न लेके फास्टिंग करें, एक कारण कि मैं क्यों फास्टिंग कर रहा हूँ, for good health, for beauty, for relation, for money, for career, for lifestyle, for new home, for everything. आप कोई भी रीज़न लेकर के कर सकते हैं। या फिर जो सबसे अच्छा मैं सिखाता हूँ, जो कि प्रार्थना बीज नाम की इस किताब से मैं बहुत अच्छे से समझाया है सर श्री जी ने, कि थैंकफुल होने के लिए करें कि मैं ये फास्टिंग कर रहा हूँ, परमात्मा, ओ यूनिवर्स, हे ब्रह्मांडी चेतना, हे परमपिता परमात्मा, कि मैं धन्यवाद से भरा हुआ हूँ मेरे शरीर के लिए, मेरे इस घर के लिए, मेरे परिवार के लिए, मेरे पास आज जो भी है उसके लिए मैं दिल से आपका धन्यवाद करता हूँ। ऐसे ही हम सबको, सबको ऐसे ही सुख और बरकत देना और हमें सही रास्ता दिखाना। इन प्रार्थनाओं के साथ आप ये करिए और देखिए, आप जो नहीं भी, आपको नहीं भी पता ना कि आपको क्या चाहिए अपने जीवन में, वो चीज़ें भी मैनिफेस्ट होनी शुरू हो जाती है। ये बोलते बोलते मुझे अचानक से पायराइट पत्थर दिखा, मैंने इसे पकड़ लिया। बस कोई रीज़न नहीं है, आपके पास भी तो है ये पायराइट, तो हाथ में लेकर के इसे भी हील किया करें। तो आज हमने समझा 0707 7 जुलाई में हम क्या करेंगे। बेटा जो डायरी आप लिखेंगे, एक बहुत शानदार चीज़ और बताता हूँ कि डायरी में कुछ नए विषय ज़रूर लिखना और अगले 7 जुलाई में उसे टैली करना कि इनमें से कौन-कौन सी चीज़ें पूरी हो गई। ये बोनस पॉइंट है, है ना? <laughs> तो चलिए बेटा जी, मिलते हैं आने वाले अध्यायों में। आज के लिए इतना ही। नमस्ते आज।